Good morning friends, welcome to BeInG AWaRe. आज मैं आपके लिए राइट टू information act 2005 dilution से संबंधित जानकारी लेके आया हूँ। राइट टू information act वही है जिसे हम आरटीआई के नाम से जानते हैं। राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना का अधिकार। यह सूचना का अधिकार हमें वर्ष 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम के तहत मिला है, राइट टू information act 2005 के तहत। वर्तमान समय में संसद में मानसून सत्र चल रहा है, जिसमें वर्तमान सरकार right to information act amendment act लेके आई है, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 संशोधन लेके आई है। वह संशोधन हमारे दैनिक जीवन को या हमारे अधिकारों को या हमारे सूचना के अधिकार को किस प्रकार से प्रभावित करने वाला है, उसके बारे में हम देखते हैं। चलिए उससे पहले देख लेते हैं कि राइट टू information act है क्या और ये आया कहाँ से है, इसकी ज़रूरत क्या पड़ी है। पुराने समय में जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे ऊपर पहले ब्रिटिशर्स का राज हुआ करता था। ब्रिटिशर्स के राज, ब्रिटिशर्स की गवर्नमेंट को सीक्रेटिव गवर्नमेंट के रूप में जाना जाता था, जिसमें कि सरकार किस तरीके से हमारे देश के लोगों पर टैक्स लगाकर किस प्रकार से काम कर रही है, जिसकी जानकारी हमें किसी प्रकार से नहीं दी जाती थी। परंतु देश के आज़ाद होने के पश्चात भी इस तरीके का कोई अधिकार नहीं होने के चलते हमारे देश के नागरिकों को किसी भी विभाग से कोई जानकारी नहीं प्राप्त होती थी। इसी के चलते सुप्रीम कोर्ट में वर्ष 1974 में, 1974 में स्टेट ऑफ सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया state of UP, state of Uttar Pradesh versus Rajnarayan case में, जिसमें उन्होंने कहा कि जानकारी का अधिकार, राइट टू नो, जानकारी का अधिकार एक फंडामेंटल राइट है, जिसे कि फंडामेंटल राइट आर्टिकल 19(1)(a के तहत right to freedom of speech and expression के तहत पढ़ा जाएगा। और उसके बाद ढेर सारे केसेस आए जिसमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने ये डिसीजन को बार-बार रिपीट किया और उसमें यही बोला है कि यह जो सूचना का अधिकार है, सूचना का अधिकार आर्टिकल 19 ए के तहत हमारे संविधान के अनुच्छेद 19 एक ए के तहत इम्प्लिसिट है। इम्प्लिसिट है मतलब ये उसके अंतर्गत अंतर्निहित है। हमारे right to freedom of speech and expression के साथ ही यह राइट उसमें अंतर्निहित है। मतलब यदि हमें right to freedom of speech and expression right मिला हुआ है तो हमें राइट टू इंफॉर्मेशन भी है, क्योंकि ये दोनों राइट हमेशा साथ में होंगे। उसके बाद इसे आर्टिकल 21 से भी लिंक किया है, जो कि फंडामेंटल राइट है लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी का।
ठीक है, इसे आर्टिकल और मैं आपको एक और एडिशनल इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि UN declaration of human rights UN declaration of human rights 1948 के सेक्शन 19 में भी यही बोला गया है कि freedom of speech and expression के साथ right to know right to know भी एक फंडामेंटल राइट है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Rti act के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस देख लेते हैं, जिसमें सेक्शन फोर वन है, जो कि ऑब्लिगेशंस है पब्लिक अथॉरिटीज़ पे मतलब कि पब्लिक अथॉरिटीज़ को अपने विभाग की जानकारी देना है। सेक्शन फाइव टू है डेजिग्नेटिंग पीआईओ। हमारे देश में जितने भी सरकारी विभाग है, चाहे वो पीएमओ हो, चाहे वो राष्ट्रपति हो, चाहे वो राज्यपाल हो, मुख्यमंत्री हो, पीडब्ल्यूडी विभाग हो, स्वास्थ्य विभाग हो, किसी भी प्रकार का विभाग, नगरीय निकाय हो, आप हर विभाग में एक पीआईओ बैठेगा, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, जन सूचना अधिकारी। जैसे कि हम देखते हैं या किसी भी हम गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाते हैं तो साइड में हमें आरटीआई का एक ऑप्शन दिया रहता है। इसका तहत कि आप वहाँ पर आरटीआई का ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ाइल कर सकते हैं। यदि आपके घर के सामने रोड बन रही है और उस रोड के रोड ख़राब हो रही है और उस रोड के ख़राब होने के लिए आप उस डिपार्टमेंट के, जिस डिपार्टमेंट ने वो रोड बनाई है, उसके ऑफिस में जाके आप एक आरटीआई फ़ाइल कर सकते हैं, जिसमें कि वो आपको उस रोड से संबंधित कितना खर्चा है, क्या है, किसने बनाया है, मटेरियल कहाँ से लिया है, मटेरियल किस क्वालिटी का है, सारी जानकारी दी जाएगी। पर इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे कि इंटेलिजेंस, ठीक है, सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन या फिर विदेश विभाग से संबंधित। ये धारा 24 में दिया गया है कि कौन-कौन सी जानकारी आपके साथ वो लोग शेयर नहीं कर सकते। ठीक है, इसी इसी Rti act के सेक्शन 12 और 13 में सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का गठन है और 15 और 16 धारा में constitution of state information commission है। ठीक है, इसी की धारा 27 और 28 में जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स को पावर देती है कि वो आरटीआई से संबंधित कुछ भी रूल्स बना सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। इंफॉर्मेशन कमीशन, इंफॉर्मेशन कमीशन क्या होता है? इंफॉर्मेशन कमीशन हमारे सेंट्रल मतलब राष्ट्रीय स्तर पर भी होता है और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन अपने स्टेट स्तर पे होता है, जिसमें कि एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होता है और एडिशनल 10 इंफॉर्मेशन कमिश्नर हो सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हमारे इंडिया के वो रहे हैं वजाहत हबीबुल्ला। ठीक है, वर्तमान समय में आर के माथुर हैं हमारे information, chief information commissioner commissioner, ठीक है। इस chief informationer chief informationer, chief information commissioner को अपॉइंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, ठीक है, जो कि एक समिति की अनुशंसा पर होता है, जिसके, जिसमें तीन सदस्य होते हैं। पहले होते हैं पीएम, दूसरे होते हैं leader of opposition in Lok Sabha, ठीक है, और एक प्रधानमंत्री द्वारा नामित कोई भी union minister, union cabinet minister, ठीक है। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष का होता है। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, या फिर जब तक उनकी आयु पैंसठ वर्ष हो जाती है तब तक वो अपना ऑफिस संभालते हैं, ठीक है। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के जो वेतन एवं भत्ते होते हैं वो इलेक्शन कमीशन के बराबर होते हैं, ठीक है। जो उनके वेतन एवं भत्ते होते हैं वो चीफ इलेक्शन कमीशन के बराबर होते हैं, या देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के बराबर। और यही की यही इस, यही की यही गण, यही की यही जो गणना है वो स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर की, स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन की भी होती है, जिसमें कि उनकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और उनके अपॉइंटमेंट में जो समी कमेटी रहती है उसमें चीफ मिनिस्टर होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन इन उस विधानसभा में विपक्ष के नेता होते हैं, और उस राज्य की कैबिनेट में एक मंत्री जो चीफ मिनिस्टर चाहें वो उस समिति में होते हैं, जिसकी अनुशंसा पर राज्यपाल स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर की नियुक्ति करते हैं। उनका भी कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, पैंसठ वर्ष की उम्र तक, ठीक है। उनकी भी जो वेतन एवं भत्ते होते हैं वो इलेक्शन कमीशन के बराबर होते हैं। तो चलिए देखते हैं सीआईसी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के पावर्स क्या होते हैं, ठीक है। जैसे हम आरटीआई फाइल करते हैं तो ये एक अपीलीय ट्रिब्यूनल भी होता है, और एक्ट में ऐसा दिया गया है कि हमें सिर्फ दस, मात्र दस रुपये की फ़ीस पर कोई भी इंफॉर्मेशन हमें मिल जाती है। मात्र दस रुपये की फ़ीस पर हमें कोई भी इंफॉर्मेशन दे दी जाती है और वो इन्फॉर्मेशन हमें तीस दिन के अंदर अवेलेबल करवाना अनिवार्य होता है। वो इन्फॉर्मेशन हमें तीस दिन के अंदर अवेलेबल करवाना अनिवार्य होता है और यदि ये इन्फॉर्मेशन तीस दिन के अंदर अवेलेबल नहीं करवाई जाती है तो हम तीस दिन के अंदर इसको अपील कर सकते हैं और वो हमारी फ़र्स्ट अपील कहलाती है, ठीक है। और यदि तीस दिन ये इस पर कार्रवाई नहीं हो, नहीं की जाती फ़र्स्ट अपील द्वारा, तो हम पैंतालीस दिन के अंदर सेकंड अपील भी कर सकते हैं। ये हमारे अधिकार होते हैं। और चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के पावर्स भी कुछ दिए हुए हैं यहाँ पे, चलिए उन्हें देख लेते हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन की जो सरकार डाइल्यूशन अमेंडमेंट एक्ट लेके आई है वो डाइल्यूशन क्या है। जैसे कि हमने इंफॉर्मेशन कमिश्नर के बारे में ये जानकारी पढ़ी है कि उनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और उनकी जब तक उनकी आयु पैंसठ वर्ष हो जाती है तब तक वो अपना ऑफिस संभालते हैं और उनके जो वेतन एवं भत्ते होते हैं वो इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमिश्नर के बराबर होते हैं। और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर के वेतन एवं भत्ते होते हैं, वो इलेक्शन कमीशन के जो सदस्य होते हैं, उनके बराबर होते हैं। ये दो दो धाराएँ हैं, सरकार इन दो में संशोधन लाना चाहती है। Right to information amendment bill 2018 में, ठीक है, जिसमें कि सेंट्रल गवर्नमेंट वर्तमान समय में जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर के कार्यकाल और वेतन एवं भत्ते हैं, कार्यकाल, वेतन एवं भत्ते हैं, उनका जो राइट है वो सरकार अपने हाथों में लेना चाहती है। ठीक है, गवर्नमेंट का ये तर्क है कि ये ऐसा गवर्नमेंट इसलिए करना चाहती है ताकि इलेक्शन कमीशन एक कमी, सरकार का आर्गुमेंट ये है कि इलेक्शन कमीशन जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और इंफॉर्मेशन कमीशन एक स्टेचुटरी बॉडी है। चलिए देख लेते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी वो बॉडीज़ होती है जैसे कि UPSC election commission, CAG, control and auditor general of India, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ होती है। ये वो बॉडीज़ होती है जिनका उल्लेख संविधान में किया गया हुआ है, जिनका उल्लेख संविधान में किया हुआ है वो संवैधानिक संस्थाएं होती है। और जो लीगल बॉडीज़ होती है, जो स्टेचुटरी बॉडीज़ होती है, वो वे बॉडीज़ होती है जिनको एक्ट के माध्यम से लाया गया है, जैसे कि एनजीटी, ठीक है, ये वो बॉडीज़ होती है जो कि एक्ट के माध्यम से आई है, जैसे CIC chief information commission या इंफॉर्मेशन कमीशन, ये भी एक वैधानिक संस्था है। तो सरकार का ये तर्क है कि इलेक्शन कमीशन के वेतन एवं भत्ते या इंफॉर्मेशन कमीशन के वेतन एवं भत्ते या उनका कार्यकाल बराबर कैसे हो सकता है, उसको रैशनल करने की ज़रूरत है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कमीशन तो एक संवैधानिक संस्था है और इंफॉर्मेशन कमीशन तो एक वैधानिक संस्था है, तो इन दोनों के वेतन एवं भत्ते कैसे बराबर हो सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार का आर्ग्यूमेंट सरकार के द्वारा दिया जा सकता है। पर विश्लेषकों द्वारा ये माना जा रहा है कि ये अधिकार जो है यदि सरकार के हाथ में आ जाता है तो information commissioner C I C chief information commissioner या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर अपने अधिकारों का ठीक से उपयोग नहीं कर पाएंगे। क्योंकि यदि देखिए सिंपल सी बात है, यदि वर्तमान समय में हमें किसी भी प्रकार का संशोधन इंफॉर्मेशन कमीशन में करना है तो हमें उसे पार्लियामेंट से पास कराना पड़ेगा। यदि ये अमेंडमेंट पास हो जाता है तो सरकार किसी भी समय पे उनके उनके ऑफिस, उनके कार्यकाल में या जो पाँच वर्ष का है या उनके सैलरीज में या उनके पेंशन में जो है चेंज पाएगी एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर से जो कि संसद से पारित नहीं होगा। और यदि ये अधिकार हो जाएगा तो इनके इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स के या चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स के कार्य करने की जो क्षमता है उस पर असर पड़ेगा, क्योंकि इंफॉर्मेशन कमिश्नर को विभिन्न प्रेसिडेंट का ऑफिस हुआ, फिर राष्ट्रपति का ऑफिस राष्ट्रपति का ऑफिस हुआ, राज्यपाल का, प्रधानमंत्री का, किसी भी भारतवर्ष में जितने भी विभाग हैं उन सभी विभागों की महत्वपूर्ण जानकारियाँ देने का काम है। और यदि इस प्रकार का एक्ट पारित हो जाता है तो ये उनके अधिकारों का हनन होगा। इस प्रकार से वो उनकी कार्य क्षमता प्रभावित होगी और उनकी जो अधिकार है उनका हनन होगा। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। Thank you. यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक भी करें, शेयर भी करें, कमेंट भी करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। Thank you.